हमारे बेच में परमादनिय धंबीर सिंग असोग जी आएं और अपने उद्वोधन के मात्यम से परमपुजे बाबा साय बंबेट करकुष रद्धा सुमनम अर्पित करते हुए आप सभी को एक संदेश दें समादनिय धंबीर सिंग असोग जी भारत रतन भारत के सम्मिधान निर्माता परमपुजे बाबा साफ डाक्टर भीमराव मबेट करजी के बासट में परनिर्मान दिवस के अवसर पर उपस्थित आग्निय भंतेगं पूजे भंतेगं और इस अवसर पर इखटा हुए सभी दिल्ली गाजयवाद नोडा के सभी सम्मानित भुजुर्गर्ण सम्मानित महिलाएं नौजवान साथियो दोस्तों साथियो आज पुस्पांजली का दिन है क्योंकि बावा साथ डाक्टर मबेट कर छे दिसंबर को हमें अकेला छोड़ कर चले गए तो इस अबसर पर मैं सबसे पहले आप सब की तरफ से उस्पांजली अर्पित करता हूँ साथ ही आप से निविदन करता हूँ कि आप लोग मेरी बातों को माने ना मेरी बातों को जाने अगर जान गए तो मुझे कहने की जोट नहीं पड़ेगी कि आप मेरी बातों को माने आप लोग सते ही मान लोगे आज हम लोगों को ये देखना है कि हम इस देश में मान सम्मान और स्वावी मान का जीवन कैसे जी सकते हैं क्योंकि खत्रा इसी बात का है जीएंगे तो जरूर लेकिन कहीं गुलामी तो नहीं आने वाली बाबा साहब स्वावी मान दे कर गए सम्मान दे कर गए और आज इस देश में चारत तरफ बादल मंडरा रहे है वे लोग जो लोग हजारों साल से पाखंडवाद अंद्विश्वास के बल पर हम लोगों को गुलाम बना कर रखे थे उन लोगों को बाबा साथ डाक्टर मबेट करका ये राश्ता पसंद नहीं आ रहा है वे लोग उने हमको उसी जगे ले जाना चाहते हैं गाय के नाम पर धरम के नाम पर या अन्य अंद्विश्वास के नाम पर तो हमें पहले जानवर नहीं पहले इंसान के बारे में सोचना ह अगर इंसान सुरक्षित रहेंगे तो जानवर भी सुरक्षित रहेंगे और अगर इंसान ही गुलाम बन गए तो जानवर तो ऑटोमेटिक गुलाम होते हैं इसलिए आज इस सबसर पर किस चीज की जवर्द है एक सब्द सक्ती जो मैं पढ़ रहा हूँ उसका अंग्रेजी में नाम है पावर जोस, एनरजी, उर्जा ये पावर है कहाँ ये देखना है नौ जवान में जीने के लिए पावर तो है पर उस पावर का इस्तेमाल कैसे होगा ये पावर जादा बड़े रूप में कैसे बनेगी हमें इस पर ध्यान देना है बावा साफ डक्टम बेटकर ने संविधान बनाया इस देश को चलाने के लिए सांती वहस्ता बनाने के लिए कानून वहस्ता बनाने के लिए करतबे और अदकार दिलाने के लिए लेकिन क्या वास्तम में बाबा का सम्मिधान लागू हो रहा है इस देश में आज भी समाज में जाकर के दोखोगे तो वहाँ पर आज भी मनु का सम्मिधान लागू होता है इसलिए हमें अगर बाबा साब का सम्मिधान लागू करना है तो हमें पावा साब की एक बात पर चलना पड़ेगा जब तक हम उस बात को ले करके नहीं चलेंगे हम लोग बहुत चल्दी कह देते हैं हम नॉन पॉलिटिसियन हैं हम गेर राजनितिक हैं मैं कहता हूँ पावा साब ने एक भी आदमी को गेर राजनितिक नहीं रहने दिया सब को पॉलिटकल बनाया राजनितिक बनाया सब को बोट का अधकार दिलाया एक एक आदमी के पास बोट का अधकार है जब वो अपने बोट का अधकार का इस्तेमाल करता है तो political ही कहलाता है इसलिए हम लोग हमस्टेंस को आसानी से बोल देते हैं कि हम non-politiciano है नहीं! हम पहले politician है उसके बाद कुछ और है क्यों? क्यों कि power के बिना कुछ नहीं है बिना सक्ती के बिना कुछ नहीं है इसलिए तो बाबा साथ डेक्टर मबेट करने का था पॉलिटिकल पावर इस दम मास्टर की ओपॉल विट केले पिन इच एंड अबर लोग लाज न तिक सकता वो मास्टर चावी है जिस से हैं प्रकार का ताला फुल जाता है एक चावी बना लो हजार चावी बनाने की जवर्त नहीं है हजारों ताले खुल जाएंगे और मैं आपको यह भी बताने चाहता हूँ बाबा साथ अगर कितने भी पढ़ जाते कितने भी पढ़ जाते विदैस में भी पढ़ लेते अगर यहां पर अंग्रेजों की नहीं होती अंग्रेजों का शासल नहीं होता तो बाबा साथ इस देश में कुछ भी कर नहीं पाते यह अंग्रेजों की ताकत के बल पर बाबा साथ डाक्टर मबेटकर ने इस देश में अपने आपको इस्थापित किया क्यों क्योंकि इस देश के जो करणधार थे जो चाहते थे जो कांग्रेश के लोग थे उन्होंने ये कह दिये था कि हम डॉक्टर म्बेटकर को संसद में नहीं आने देंगे संभीधान सबा में आने नहीं देंगे हमने उनके लिए सारे गेट, सारे तरवाजे, सारे रोसंदान बंद कर दिये हैं लेकिन धन्यबाद देता हूँ बंगाल के अपने उन चांडा लोगों को जिनोंने विसम परस्तितियों में बाबा साथ डाक्टर म्बेटकर को संभीधान सबा में भेजा लेकिन यहां के चालाख लोगों ने बाबा साथ डाक्टर म्बेटकर संभीधान में ना रह सके इसलिए जिस छेतर से जीत के आये थे खुलना चैसोर को उन्होंने उस छेतर को पाकिस्तान को दे दिया जबकि शर्थ यह थी कि जहां पर उडन चास परसेंट हिंदू होंगे और इक्क्यामन परसेंट मुसल्मान होंगे या जहां पर मुसल्मान उडन चास परसेंट होंगे और हिंदू इक्क्यामन परसेंट होंगे तो इक्क्यामन परसेंट हिंदू वाला छेतर वो भारत में रहेगा और उडन चास परसेंट वाला छेतर वो पाकिस्तान में रहेगा लेकिन वहाँ पर क्यामन परसेंट हिंदू थे उसके बाद भी गांधियन कंपनी ने वो छेतर पाकिस्तान को दे दिया बावा साथ बड़े परेशान हुए उन्होंने कहा कि इनका मकसद मुझे सम्मिधान में सभा में जाने से रोकना है इस समाज भारत में है और ये मुझे नहीं चाहते कि मैं भारत में रहूं इसलिए आप लोग इन लोगों पर दवाप बनाओ कि पहले डॉक्तर में बेटकर को सम्मिधान सभा में लेकर के आओ तब हम तुम्हारा देश आजाद करेंगे यही बात लौड मॉम बेटन ने नहरों और गांधी से कही तब इनोंने दवाब में आकर के एक सीट को खाली कराया और बाबा साथ को सम्मिधान सभा में लाए तो ये अंग्रेजों की ताकत की बदोले सम्मिधान सभा में आए अगर अंग्रेजों की ताकत नहीं होती तो बाबा साथ सम्मिधान सभा में नहीं आत जहां ताकत नहीं है वहां किसी की कोई बात नहीं माने जाती और आज ये इस देश के जिन जो मुखिया बने वैठे वो धर्म के नाम पर पाखनवाद के नाम पर अंद्विस्वास के नाम पर हम इस देश के गरीबों को गुम्रहा और परेशाम कर रहे हैं पिटाई कर रहे है हर तरह से परेशान कर रहे हैं क्यों? क्योंकि ताकत उनके पास है और जब तक राजनितिक ताकत उनके पास रहेगी हम लोग कुछ भी उनका प्रिगार नहीं पाएंगे इसलिए अगर आप चाहते हो कि हमारे पास ताकत आए तो एक ही रास्ता है और वो इस देश के अंदर है अकेली बेहन कुमारी मायवती जी जो बहुजन समाज पाल्टी को इस समय पूरी ताकत के साथ लेकर के चल रही है आप सब लोगों को एक जुठो करके बेहन कुमारी मायवती जी का साथ देना पड़ेगा वैसे पूरे तेश में मैं चारतर देख रहा हूँ आज हल चल है आज हमारा नौजवान हमारा नौजवान तब का पूरा बेहन जी के साथ दे रहा है क्योंकि मैंने देखा है 80% राजिस्थान में नौजवानों ने पृतिक्या कर ली है और उसी से मुझे अंदाज अलग रहा है कि आने वाले 4 दिसंबर को जब बेहन जी दिल्ली में ताल कटोरा इस्टेटिम में आएंगी तो वहाँ पर भी हमें नौजवान साथी देखने को मिलेंगे और वो ये निड़ने लेंगे कि आने वाले 2019 के चुनाम में हम बहन कुमारी मायवतीज को हम भारी बतों से जिता करके उनको इस देश का मुख्या बनाने का प्रियास करेंगे इसलिए आज इस सब्सर पर जो बाबा साथ दाक्टर मबेटकर का पर निर्मान दिवस है तो अगर संबिधान को सुरक्षित रखना चाहते हो अगर संबिधान को इस देश में लागू करना चाहते हो अगर संबिधान को जानना चाहते हो तो आप लोगों को पहले राज लितिक ताकत को जानना पड़ेगा इस पॉलिटिकल पावर को अपने हाथ में लेना पड़ेगा तभी आप लोगों का भला होगा वरना तो ये अंद्रिस्वास में आप लोगों को चक्रे रहेंगे और इधर हमारी बेहन बेटियां बैठी हुई है इनके लिए मैं अक्सर एक कहानी सुनाये करता हूँ आज यहां पर भी मैं उस कहानी को ती चोदे एक्टुबर उन्यस्सोचपन को नाकुमें जब उन्होंने बहुत धरम ग्रहन किया था उस दिन यह 22 परतिक्याएं ती थी लेकिन क्या वास्तम में अमबेट करवादी उन 22 परतिक्याओं पर आमल करते हैं जब तक उनके घर में बारे हाथ वाली या खड़ाओं वाली या तलवार वाली या उनके तस्वीरें दिखाई देती रहेंगी समझें वों बेट करवादी नहीं है वे लोग मनुबाद के पोसक हैं कि अ कि कि